नमस्कार बित्रो मैं हूँ सचिन और आज में आया हूँ वारे मित्र श्री रविंद्र जी जो ग्राम बॉवाइन में है और आज उनके पाम हाउस में है हूँ बहुत ही अच्छा रभव होने वाला है डाल के पके ताजा आम इस पौधे के आप देख रहे हैं तोड़ाई चल अच्रूल नेचरएली की पूरी तरह प्राकृतिक पका हुआ है डाल का पका हां देखने कलर इसका हलका फीला है और जैसे की बाजार में आपो सबदल ठेके केंश है डरे को पाइस जाता है उससे फल जलदी हो अपथा आ है और वो इसी तरह सरीर में भी जर्भी प्यादा कर रहा है आप देख रहे होंगे आम खाने की पैसे बहुत सी परिशानियों को सामना करना पड़ता है अगर थोड़ी से सेंसेटिव है तो यह आप देख रहे हैं यह डाल का पका हुआ है हम स्वाथ चक्ते से फिर्फिर होता थ है यह सारे आम जो है यह पके हुए है अगर हम इनको एक दो दूने ऐसी रखते हैंगे तो इनमें कलर आना शुरू हो जाएगा इस सब पीले हो जाएंगे और अब दिखाते हैं आपको हम जामुन आईए यह आप देख रहे हैं कितने बड़े-बड़े आम है ऐसा लग नही मलिहाबाद छेत्र में हम ख़ले हुए है लगमाली जी इस ताम की जो आम का जो बजन है तो 500 ग्राम आधा केजी के आसपास इसका बजन होगा और उपर भी हो सकता है लेकिन आधा किलो से यह कम नहीं है तो क्या शांदार उत्पादन क्या शांदार पौधा देखिए बहु को देशी जाम हो